अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए बिल्कुल तनूर वाला नान की रेसिपी लेके आई हूँ। घर पे मिनटों में ये रेडी करें, जितने देर में आपने बाज़ार जाना है, तनूर से नान लेके आने हैं, इतनी देर में हमने घर पे ढेरों सारे मिनटों में ये नान रेडी कर लेंगे। चलें जी, यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हम मैदा लेंगे। मैंने कप को बिल्कुल प्लेन कर लिया है ऊपर से। ए, दो कप हम मैदा लेंगे और ये मैदा छना हुआ है, मैंने छान के इसकी मेजरमेंट की है। बारीक पिसी हुई शुगर लेंगे वन टीस्पून, बेकिंग पाउडर लेंगे हाफ़ टी स्पून और बेकिंग सोडा लेंगे हाफ़ टी स्पून, नमक लेंगे हाफ़ टी स्पून और यहाँ पे लेंगे फोर चम्मच लेंगे हम, चार चम्मच लेंगे दही के और वन टेबल स्पून यहाँ पे लेंगे घी के। ऑयल के नहीं लेने हमने, घी के लेने हैं और इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स करेंगे बहुत ही सॉफ्ट हैंड से, ताकि ये अच्छे तरीके से मिक्स हो जाएं। याद रखिएगा, नान को बनाना बहुत ज़्यादा इजी है। जैसे कि रमज़ानुल मुबारक है तो नान हम घर में बना सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलें जी, थोड़ा थोड़ा करके हमने पानी इसको गूंदना है, ज़्यादा पानी हम नहीं डालेंगे। और याद रहे कि नीम गर्म पानी से हम इसको गूंद रहे हैं। पानी हमारा यहाँ पे ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, बिल्कुल हल्का सा। तो चलें जी, इसको हमने थोड़ा सा सॉफ्ट ही रखना है, ना इतना सॉफ्ट रखना जितना हम रोटी के लिए आटा बनाते हैं, उससे थोड़ा सा सख्त हमने रखना है इसको। तो चलें जी, यहाँ पे हमने इसको रफ़ सा गूंद लिया है। डो जो हमारी है वो बिल्कुल नीट नहीं गूंदी अभी तक। और अब हम इसके ऊपर हल्का सा ऑयल लगाएंगे और तकरीबन हाफ़ टी स्पून से भी कम, और अच्छे तरीके से फिर इसको गूंद लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। ये घी को हमने इसके अंदर मिक्स करना है और हम इसको स्टे दे देंगे तकरीबन एक घंटे के लिए। स्टे दे के हल्का सा ऑयल लगाएंगे इसके ऊपर और कवर करके साइड पे रख देंगे। हम इसको तकरीबन एक घंटा स्टे दे देंगे और अगर हो सके तो ज़्यादा टाइम के लिए भी रख दें। तो चलें जी, यहाँ पे हमारी डो बिल्कुल रेडी हो चुकी है, एक घंटा गुजर चुका है और इसके बनाते हैं पेड़े। बहुत ही सॉफ्ट हो चुकी है ये डो हमारी। तो चलें जी, इतने इतने हमने पेड़े बना लेने हैं जितने आप नान बनाना चाहते हैं, नॉर्मल साइज़ के। मैंने यहाँ पे सारे पेड़े बना लिए हैं। अब हम पेड़ों को बना के हल्का सा इनके ऊपर ऑयल लगाएंगे और साइड पे रख देंगे ताकि इनके ऊपर खुश्की ना आ जाए, ये ड्राई ना हो जाए ऊपर से। तो इस तरीके से हल्का सा बस एक ब्रश वाला ही ऑयल आपने इसके ऊपर लगा देना है सभी के ऊपर।
तीन से चार मिनट हमने इनको स्टे देना है। स्टे देने के बाद हम इनको टैप करेंगे हाथ से, अगली फिंगर से इनको टैप करेंगे ताकि थोड़ी सी ये रोटी बन जाए, थोड़ी सी बड़ी। तो यहाँ पे मैंने ब्लैक वाले तिल लिए हैं, वो इसके ऊपर डाले हैं और साथ लिया है हरा धनिया। हरा धनिया भी इसके ऊपर इस तरीके से लगा देंगे। चाहे तो आप फिंगर से ही, हाथ से ही इसको टैप कर दें, चाहे तो इसको रोलर से इस तरीके से करें ताकि ये सारी इसके अंदर सीड्स चिपक जाएं। आप चाहें तो हल्का सा पानी भी रोटी के ऊपर लगा के ये तिल लगा सकते हैं। तो मैं अभी बताती हूँ आपको कि किसी दूसरे तरीके से भी किस तरीके से हम इसके ऊपर तिल लगाएं। तो चलें जी, यहाँ पे हल्का सा मैंने ब्रश से, एक ब्रश से पानी लगाया है और ऊपर इसके तिल डाले हैं ताकि ये उतरे ना, इसके ऊपर चिपक जाएं। हरा धनिया लगाया है और हाथों से हल्का सा टैप कर लेंगे। तो यहाँ पे एक फोक लेंगे, फोक से हम इसके अंदर इस तरीके से टैप करेंगे ताकि इसके अंदर ये सुराख छोटे-छोटे बन जाएं। ये देखिए सारे नान हमारे माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह से रेडी हो चुके हैं। तो यहाँ पे मैंने पैन लिया था, तवा भी बन सकता है, ये पैन भी बन सकता है। तो कैसा लगा आप सबको मुझे अपने कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मैंने सोचा आपके साथ ज़रूर शेयर करूं, क्योंकि मैं जो भी नई चीज़ लेती हूँ मैं अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो चलें जी, इसको हमने हल्का सा गर्म कर लिया है और अब हम बारी बारी तीन नान तकरीबन मेरे इसके अंदर आ सकते हैं, क्योंकि ये पैन, ये तवा काफ़ी बड़ा है। तो इस तरीके से हमने इसके ऊपर डाल दिए हैं। फ्लेम मेरी याद रखिएगा लो है और इसके अंदर मैंने टू टेबल स्पून पानी के डाले हैं और पानी के डालने के बाद हम इसको कवर कर देंगे ताकि ये अंदर से भाप बने और थोड़ा सा फूल जाए और अच्छे तरीके से पक जाए। तो ये देखिए हल्का सा हमने इनके ऊपर ऑयल लगाना है कवर हटाने के बाद। हल्का हल्का बिल्कुल लगाना है, ज़्यादा नहीं हम इसके अंदर ऑयल लगाएंगे। तो ये देखिए एक साइड मुकम्मल इसकी पक चुकी है, उसका कलर भी बहुत खूबसूरत आ गया है। और अब हमने ऑयल लगा दिया था और अब हम इसकी साइड चेंज करके फिर कवर दे देंगे ताकि ये अंदर से भी फ्लफ़ी हो जाएं, सॉफ्ट हो जाएं, नरम हो जाएं, बिल्कुल मुलायम से हो जाएं। तो हल्का हल्का टैप करेंगे। ये देखें किस कदर खूबसूरत सा कलर आ गया है, बड़ा प्यारा सा माशाल्लाह से बहुत खुशबूदार नान है। और रोज़े की इफ्तारी के टाइम डिनर में इनको लिया जाए तो किस कदर ये नान मज़े के बनेंगे। ये देखें इनके ऊपर किस कदर प्यारे प्यारे से बबल आ गए हैं, ये अंदर से भी बिल्कुल पक चुके हैं। अभी हम इनको मज़ीद और पकाएंगे। और आप चाहें तो इसके ऊपर बटर भी लगा सकते हैं, बटर की भी बहुत अच्छी खुशबू आती है इसमें से।
तो चलें जी, माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ पे गर्मा गर्म नान रेडी हो चुके हैं डिनर के लिए और बहुत ही सॉफ्ट अंदर से ये नान बनते हैं और बाहर से देखें किस कदर प्यारे इसके बबल बने हैं और कलर देखें आप कितना गोल्डन सा आया है। ऐसे लगता है जैसे बिल्कुल ही बाज़ार से ये नान लेके आए हैं और माशाल्लाह से अपनी बनाई हुई चीज़ तो बाहर की चीज़ से भी ज़्यादा अच्छी लगती है। और मुझे तो बाहर से भी ज़्यादा मार्केट के जो नान तनूर से लेके आते हैं उससे भी ज़्यादा ये अच्छे नान लगे हैं, क्योंकि मुझे बहुत खुशी है कि मैंने ये नान घर पे बनाए। और ये नान मैंने कढ़ाई बनाई थी, मटन कढ़ाई, उसके साथ मैं सर्व करूँगी। तो ये मटन कढ़ाई की रेसिपी भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में डाल दूँगी, आपको बहुत अच्छी लगेगी, ज़रूर विज़िट करिएगा इसका भी। और अपने प्यारे से कमेंट में आपने मुझे ज़रूर बताना है कि ये कढ़ाई और ये नान दोनों कैसे बने। तो मैं अभी आपको तोड़ के नान चेक करवाती हूँ कि आपको अंदाज़ा हो जाएगा ये नान जब तोड़ूँगी तो कैसे बने। मुझे ज़रूर बताया करें कि मेरी चीज़ कैसी बनी और आपको कैसी लगी, सबसे बड़ी बात। तो ये देखें किस कदर सॉफ्ट और मज़े वाले नान माशाल्लाह से हमारे यहाँ पे बन के रेडी हुए हैं। और मैं आपको बाइट लेके भी चेक करवाती हूँ। तो मैंने खा लिया, आपने खा लिया, एक ही बात है। बहुत ही सॉफ्ट और मज़े वाले नान बनाएं, घर पे इंजॉय करें। और अगर आप हलीम बनाएं, दाल बनाएं, ग्रेवी बनाएं तो ज़रूर ट्राई करिएगा। अल्लाह हाफिज़।